क्या कर्ण अपने कवच और कुंडल के साथ पितामह भीष्म और अर्जुन को पराजित कर उन दोनों का वध कर सकते थे? क्या कवच और कुंडल कर्ण को इतनी शक्ति प्रदान करते थे कि वे इच्छा मृत्यु युक्त भीष्म और पाशुपतास्त्र का ज्ञान रखने वाले अर्जुन को अकेले ही मार सकते थे? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए पहले कुछ घटनाओं पर बात करनी अति आवश्यक है, जो कर्ण द्वारा कवच और कुंडल दान करने से पहले घटी थी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और हमें सब्सक्राइब अवश्य करें। द्रौपदी स्वयंवर। स्वयंवर के उपरांत जब कर्ण और अर्जुन आमने सामने आए थे तो यह इन दोनों की पहली भिड़ंत थी। वहां सर्वप्रथम अर्जुन ने साधारण बाणों से ही कर्ण के कई अंगों को बीन डाला था, जिससे उन्हें मूर्छा आने लगी। तदंतर ब्रह्म तेज को अजय मानते हुए कर्ण युद्ध लड़ने से हट गए। विराट युद्ध। यहाँ अर्जुन ने अकेले ही समस्त कौरव योद्धाओं से युद्ध लड़ा था। विराट युद्ध के प्रथम दौर में किसी भी दैवीय अस्त्रों का उपयोग नहीं किया गया था, परंतु फिर भी अर्जुन ने अपने साधारण बाणों से कर्ण के सभी मर्म स्थानों को बीन डाला था। उस दिन अर्जुन के हाथों कर्ण दो से अधिक बार पराजित हुए थे। घोष यात्रा। इस युद्ध में कर्ण गंधर्वों से पराजित होकर दुर्योधन को वहीं छोड़कर भाग गए थे और गंधर्वों ने तब दुर्योधन को बंदी बना लिया था। परशुराम जी से शिक्षा। जब कर्ण परशुराम जी के आश्रम में असत्य बोलकर शिक्षा ग्रहण कर रहे थे, तब एक समय परशुराम जी कर्ण की जांघ पर सिर रखकर सो रहे थे। तब उनकी जांघ पर एक कीड़े ने काट लिया था। उस कीड़े के काटने से कर्ण का रक्त बहने लगा था। इस तथ्य से यह सिद्ध होता है कि उन्हें शरीर के निचले हिस्से में चोट पहुंचाई जा सकती थी और उन्हें विकलांग भी किया जा सकता था। पांडवों की दिग्विजय। mahabharata के सभा पर्व के अनुसार जब युधिष्ठिर को छोड़कर चारों पांडव दिग्विजय के उद्देश्य से चारों दिशाओं में निकले थे, तो एक समय भीम अंग देश पहुंचे थे। वहां भीम के हाथों कर्ण पराजित हुए थे। उस समय कर्ण ने ना तो कुंती को कोई वचन दिया था और ना ही अपने कवच कुंडल दान दिए थे। अब वास्तविक विषय की बात करते हैं। हमने पहले आपको वो चार वृतांत इसलिए बताए क्योंकि उन सब में एक बात आम थी। उन सभी घटनाओं में कर्ण हर एक घटना के दौरान अपने कवच और कुंडल से युक्त थे और फिर भी उन्हें बुरी तरह घायल किया गया। केवल यही नहीं, बल्कि वे पीड़ा में आकर मूर्छित भी हुए थे। इन सब बातों से ये तो निश्चित था कि कर्ण कवच रहते भी घायल हो सकते थे। अगर कर्ण के पास उनके कवच और कुंडल थे तो इसका अर्थ ये था कि उनके पास देवराज इंद्र की अमोघ वासवी शक्ति नहीं होगी और उसके बिना कर्ण द्वारा अर्जुन का वध असंभव था, क्योंकि कर्ण के पास उसके अतिरिक्त कोई ऐसा अस्त्र नहीं था जिससे वे अर्जुन के प्राण हर लेते और वासवी शक्ति भी कुछ कर पाती, इसमें भी संशय ही है।
वहीं कर्ण अपने कवच और कुंडल के बिना अवध्य नहीं थे। अब बात करें भीष्म पितामह की, तो उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था। कर्ण का कोई भी अस्त्र शस्त्र उन्हें मार नहीं सकता था, जब तक पितामह स्वयं अपने प्राण न त्याग देते। हाँ, कर्ण उन्हें घायल अवश्य कर सकते थे और कर्ण पितामह भीष्म को पराजित कर सकते थे, इसमें भी संशय है। केवल mahabharata के संदर्भ से बोलें तो उनके युवावस्था से लेकर कुरुक्षेत्र युद्ध तक अर्जुन को छोड़कर भीष्म पितामह पर कुछ योद्धा कुछ समय के लिए हावी अवश्य हुए, परंतु कोई भी उन्हें पराजित नहीं कर पाया था। और कुरुक्षेत्र युद्ध में उन्होंने स्वयं को सीमित कर रखा था। वह दस दिनों तक सेनापति रहे और उस दौरान पांडव कभी भी कौरव सेना पर हावी नहीं हो पाए और ना ही कोई बड़ा कौरव पक्ष का योद्धा ही मार पाए। उनके युद्ध भूमि से हटते ही कौरवों का पतन आरंभ हो गया था और एक एक करके सब कौरव योद्धा ढहते गए। वह कुरुक्षेत्र युद्ध कभी अपनी पूरी क्षमता से लड़े ही नहीं और विवशता में जब युद्ध के नौवें दिन उन्होंने अपना प्रचंड रूप दिखाया तो प्रभु श्री कृष्ण को भी अपना प्रण तोड़कर शस्त्र उठाना पड़ गया था। इच्छा मृत्यु का वरदान तो उन्हें अजेय ही बना देता था। इन सभी कारणों से हम निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि कर्ण कवच के बिना या कवच के साथ दोनों स्थितियों में ही भीष्म पितामह को नहीं मार सकते थे। मारना तो बहुत दूर की बात है, कर्ण के लिए उन्हें पराजित ही कर पाना बहुत कठिन था। अब बात करें अर्जुन की, तो जैसा कि पहले हमने बताया है कि कर्ण अर्जुन को वासवी शक्ति के बल पर ही मारने की सोच सकते थे, तो अगर कवच उनके पास रहता तो वासवी नहीं रहती और कवच उनको सुरक्षा अवश्य प्रदान करता था, परंतु उनके युद्ध कौशल में कोई बढ़ोतरी नहीं करता था। ऐसे कई युद्ध थे जिनमें कर्ण कवच कुंडल सहित अर्जुन से पहले कई बार हार गए थे और पूरी mahabharata में एक भी बार वे अर्जुन को पराजित नहीं कर पाए थे। तो मारने की बात तो बहुत दूर की है, बल्कि अर्जुन के पास महापशुपतास्त्र जैसे महान अस्त्र था जिसके आगे कोई अवध्य नहीं था, देवता भी नहीं, जिन्होंने अमृत पान कर रखा था। और ये अस्त्र देते समय स्वयं भगवान शिव ने अर्जुन से कहा था। तो ये बात तो पक्की है कि कर्ण अपने कवच कुंडलों के साथ भी अर्जुन के हाथों अवध्य नहीं थे। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।